नमस्कार में हूँ दिवांजली मोहित्रा एक कहावत के अनुसार इंसान अपनी परिशानी से उतना दुखी नहीं होता जितने वो दूसरे की सफलता और उसके विकास को लेकर होता है आप तो जानते हैं कि दक्षन एश्या में चीन और भारत की वार चलती रहती है कभी चीन आगे तो कभी भारत की गाड़ी आगे इसी नुराकुष्टी के खेल में दोनों देश एक दूसरे को पच्छाडने के बारे में सोचते रहते हैं आपको याद होगा कि भारत ने मालदीव से चीन को भगा कर एक बहुत बड़ी कूटनी तिक जीत हासिल की थी और चीन देखता ही रह गया था अब उसी दोस्ती को और गहरी बनाते हुए भारत ने मालदीव को एक जंगी जहास दिया है जिस तरह से अफगारिस्तान को लड़ाकू हेलिकॉप्टर दिया लेकिन चीन को ये गिफ्ट कुछ पचा नहीं और भारत के इस गिफ्ट से वो परिशान हो गया है दरसल भारत ने कामयाब जंगी जहास को मालदीव को गिफ्ट किया गुजरात में H&MT कमपनी द्वारा बनाए गए पेट्रोल वेसल एक ऐसा जहास है जो तेजी से समंदर के अंदर गश्ट लगा सकता है और दूसरी तरफ से आ रहे खत्रे को नश्ट कर सकता है अब ये बताने की जरूरत नहीं कि अब समंदर में भी मालदीव अपनी सुरक्षा को और कड़ी कर सकता है और दूसरे देश से हो रहे घुसपैट को दिलेरी के साथ रोक सकता है इससे समुदरी व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और इससे मालदीव के आर्थिक हालात सुधरेंगे आप सबको मालूम है कि चीन को मालदीव से खदेडने के बाद भारत ने मालदीव की काफी मदद की और आगे भी करता रहेगा वहीं दूसरी तरफ मालदीव ने भी भारत से अपनी दोस्ती को और गहरा किया और भारत के साथ हर समय डट कर खड़ा रहा इसी का नतीज़ा है कि भारत का रूपे कार्ड मालदीव में धढलने के साथ चल रहा है आपको पता होगा कि भूटान, सिंगपोर, UAE, बहरेन और साओधी अरब में तेजी के साथ दोड़ रहा है भारत और मालदीव के रिष्टे से मालदीव का टूरिजम भी सुधरने लगा है यही नहीं भारत मालदीव में और कई सेक्टरों में भी अपनी पोँच को बढ़ा रहा है और भारत के सहियोग से मालए की सड़कों पर LED लाइट भी लगा दी गई इसके साथी साथ भारत ने अलान किया है कि भारत मालदीव में क्रिकेट स्टेडियम के साथ ही साथ कैंसर के मरीजों के इलाज के लिए एक कैंसर अस्पताल भी खोलेगा इस बात से आपको अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं होगा कि भारत अपनी शम्ता के हिसाब से मालदीव में वो कर रहा है जो उसे करना चाहिए और यहीं वज़े है कि चीन को टेंशन में डाल दिया है कि भारत एक दिन चीन को मालदीव के मार्केट से ही न निकाल दे इसी वज़े से भारती उपहार को लेकर बीजिंग परिशान है लेकिन चीन ने अपनी प्रतिक्रिया तो नहीं दी लेकिन हाव भाव से तो पता चली जाता है कि बंदा परिशान लग रहा है चीन भी कुछ उसी तरह की हरकत कर रहा है देखते हैं कि आगे चीन कौन सी चाल चलता है